Everyone, hi, I am Subhalaxmi, welcome and welcome back to my channel. तो मैंने आज ये wedding guest makeup look create किया है जो बहुत ही सिंपल एंड इजी है, जो आप इजीली क्रिएट कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले don't forget to subscribe to my channel and hit the bell icon. चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैंने यहाँ पे Lakme peach milk moisturizer use किया है, क्योंकि अभी विंटर के टाइम है और बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना स्किन को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करने के बाद lip balm के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मेबेलिन का बेबी लिप्स, जो बहुत ही अच्छा है और ये लिप्स को हाइड्रेटेड करके रखता है। तो मैं पहले ही इसको यूज़ करना पसंद करती हूँ। तो Sunscreen के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लोटस का Sunscreen, जो SPF 50 है और बहुत ही अच्छा Sunscreen है। तो मैं इसको बहुत अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ, जहाँ जहाँ सन एक्सपोज होता है मैं वही अप्लाई कर रही हूँ। तो आईब्रो फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ब्लू हेवन का artist eyebrow pencil in the shade brown. तो पहले मैं स्पूली की हेल्प से कोम कर रही हूँ, जहाँ जहाँ गैप है तो मैं वही फिलअप कर रही हूँ। उसके बाद अच्छे से फिल कर फिलअप करने के बाद मैं स्पूली की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा एक आईब्रो पेंसिल है और इसका रेंज भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। तो मैं उसके बाद ले रही हूँ यहाँ पे Lakme nine to five C C cream और इसका शेड है बेज और ये बहुत ही अच्छा एक CC cream है और यहाँ पे आपके लाइक फोर शेड मिलता है, तो ये आप ट्राई कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छा कवरेज भी देता है और टेक्सचर जो है बहुत ही क्रीमी है। तो मैं पहले इसको अपने हाथों से ब्लेंड कर रही हूँ बहुत ही अच्छे से। उसके बाद मैं यहाँ पे एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको डैब डैब मोशन पे अपने स्किन पर लाइक पुश कर रही हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। Concealer के लिए मैं यहाँ पे Swiss Beauty का Concealer यूज़ कर रही हूँ in the shade sand sable और मैं वही यूज़ कर रही हूँ जहाँ इसका ज़रूरत है। तो अंडर आई पे, ब्रिज ऑफ the nose पे, मेरी माउथ की जो जहाँ पे थोड़ा डार्क स्पॉट है वही, और मैं इसको ब्लेंड करने के लिए मैं सेम डैम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से इसको ब्लेंड कर रही हूँ। Concealer को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लैक्मे का कॉम्पैक्ट, जो बहुत ही अच्छे से इसको सेट कर देता है। Then मैंने ये Swiss Beauty का professional pallette लिया है। यहाँ से जो ब्रॉन्जिंग के लिए और कंटूर के लिए ब्राउन शेड मिलता है, मैं वही मेरे पूरे क्रीज पर अप्लाई कर रही हूँ इनर से आउटर कॉर्नर की तरफ। Then मैंने लिया है ये Swiss Beauty का shimmer brick और यहाँ पे जो रोज़ गोल्ड कलर का शेड है मैं अपनी फिंगर से इसको पिक किया है, पूरा आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ और eye shadow blending brush से अच्छे से इसको ब्लेंड कर रही हूँ। Then मैंने लिया है ये मेबलिन कोलोसल का आई लाइनर जो बहुत ही अच्छा है और इससे मैं एक थिक विंक लाइनर क्रिएट कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा एक लाइनर है, बहुत इजीली क्रिएट हो जाता है, इसका टिप भी बहुत ही सुंदर सा है। तो दोनों ही आँखों में मैं अच्छे से एक विंग लाइनर क्रिएट कर रही हूँ। ये विंग लाइनर क्रिएट करने के बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक आईलैश कर्लर और अच्छे से मेरे आई लैशेस को कर्ल कर लिया है। Then use किया है एसेंस का आई ये mascara जो बहुत ही अच्छा mascara है। ये mascara बहुत ही अच्छा एक वॉल्यूम वॉल्यूम इफेक्ट देता है आई लैशेस को। मैंने लिया है सेरी का काजल, ये बहुत अच्छा काजल है और इजीली अप्लाई होता है। तो मैं अच्छे से अपने लोअर वाटर लाइन पे यूज़ कर रही हूँ और एक इनर कॉर्नर की तरफ एक भी शेप दे रही हूँ जो अपने आँखों को एक अच्छा लुक देता है। उसके बाद मैंने सेम shimmer brick से आ, वो रोज़ गोल्ड कलर पिक किया है और एक काजल को थोड़ा सा स्मज लुक दे रही हूँ। पूरे मेकअप को सेट करने के लिए ये मैंने यहाँ पे miss Claire का dewy makeup setting spray use किया है और वही ब्लेंड लाइक ब्यूटी ब्लेंडर से इसको थोड़ा सा स्पूस करके अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। Then मैंने ब्लश के लिए यहाँ पे यूज़ किया है वही Swiss Beauty का पैलेट से आ, जो पीची एंड पिंकिश कलर का ब्लश है वही, और थोड़ा गाल पे और नाक पे भी मैंने इसको यूज़ किया है। Then मैंने लिया है हाईलाइट करने के लिए यहाँ पे Swiss Beauty का Highlighter और सभी शेड को मिक्स करने के बाद मैं फिंगर की हेल्प से अच्छे से इसको हाई पॉइंट पे आ, सेट कर रही हूँ।
चीक पर, ब्रिज ऑफ the nose पर, क्यूपिड बो पर और उसके बाद आ, जो आईब्रो की आ, जो हाई पॉइंट है वहीं पर भी मैं अच्छे से Highlighter को हाईलाइट कर रही हूँ।
Then मैंने lipstick के लिए यहाँ पे यूज़ किया है faces Canada का majestic rose, बहुत ही अच्छा मेरून इस कलर है और ये वेडिंग सीज़न के लिए और कोई भी फेस्टिव सीज़न के लिए बहुत ही अच्छा एक लिप कलर है और ये थोड़ा मैट भी है तो ये स्टे भी करता है।
तो here is my final look guys. तो मैंने छोटा सा एक बिंदी लगाई है, मैंने जस्ट नहा के ये वीडियो शूट किया है तो बाल थोड़ा सा ऐसा है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए और पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट कर देना। एंड ज़रूर इस लुक को क्रिएट करना बहुत ही इजीली क्रिएट कर सकते हो आप लोग। Love you, take care, bye bye.